अभी हलका मैसुस हो रहा है यहाँ सीने में जो बारी-बारी जैसे लगता था ठीक लगए एक हाई अबरिबन क्यासों आप सभी है देमेज थे उसमें इस्टूटम जबा हुआ था क्योंकि इसका एक्सेर अगरा भी कराए गया था उसमें इंफेक्शन भी काफी था इससे रॉक्सित्रोमाइसिन है आज इस वीडियो में सीख लेते हैं और बच्ची जो है 15-16 साल की लड़की है तो इसे अभी चार देंसे इसका ट्रीटमेंट चल रहा तो काफी आराम है और बहुत अच्छा फील कर रही इसी खांसी जो पहले दिन भर आती थी वह बिल्कुल कम हो गई अब उसे सिर्फ सुब देने के लिए मैंने जब स्ट्रेथोस्कोप से चेक किया तो बहुत खर-खर सीटी जैसी आवाज आ रही थी तो मतलब जो पहले इसके जो स्प्यूटम था विल्कुल आवाज नहीं आती थी अभी है क्या आवाज आ रही तो इसका मतलब है जो स्प्यूटम है वो थोड़ा दीडा निकल रहा है दीला हो रहा है जिस वज़े से और बताटिती कफ में मुझे बल्गम भी आ रहा है तो बहुत धिरी धिरे निकल पे रहा है उसके लंग से तो ठीक भी हो रही है तो इससे कैसे सही तरीके से नेबलाइजर दिया जाता है चलिए वीडियो को पुरा ट्रीप जाएगे हैं जस्माटाओ ठीक है इसको हाथ से पकड़े इसको हाथ से पकड़े पापा कहा है अट्रीप पकड़े पदनेको हागया अब ऐसे इसको नाथ में लगाये ज़्क है बाहर बत आदे अंकर पौहले रहो ने टास्प बेनी थीक है ज़से नर्मल एती वैसे टास्प बेनी थी चला कर दो पाल झाल जईों जई हखो जई जए बलाइड़ झते जज बसी में कोब में अदिया हैं झते जडने वा कि यूली पस्टा राया नग़ गता है कि में झते जडने हैं बसी जडने हैं चाहर शबगला घर भली ठाहर खायब नगया है... क्जबगलाओ जा holiness क्जबगल यह रजा है topic वलाथ झाल झाल कि झाल सेफले का niewीजह थाए था त considerable कि ये जरु कि हम ऍल झाल कर दो आए अँप कर दो कि अब तो अब हलका मैसूस हो रहे हैं यहां सीने में बारी बारी जाएसे लगता था ठीक लग रहा है कि नहीं है कि नहीं है चलो चेकिए